तुसी सवर्ण गोल्ड बॉंड या फिर SGV या बहुत सर्ण वीडियोज देख्या उड़िया है तो जातर आही सुननों मिलदा है कि SGV बहुत वधी है गोल्ड दे विच इन्वेस्ट करनदा SGV सब तो बेस्ट रिक है तो होर भी बहुत कुछ बट एक प्रॉपर सचाही नहीं है कई बारता SGV गोल्ड दे विच इन्वेस्ट करनदा सब तो बुरा डिसीजन भी हो सकता है इस वीडियो दे विच आपा सॉवर्ण गोल्ड बॉंड बारे हर एक गल फिलियर करांगे किनू इदे इज़ इन्वेस्ट करना चाहिधा तो किनू नहीं करना चाहिधा इदे फाइदे नुक्सान किया पटो देखोने तो पहले एक वर यह देख लेने है कि असल दे विच्छ सॉवरण गोल्ड बॉंड होन्ड थे किया है तेदे वाचे डिपाल्ट होन दी प्राविबिल्टी अल्मोस्ट जीरो हो जांती है तेचीज एसजीबी नो अल्मोस्ट परसेंट सेफ ते सक्योर बनाती है बट गोल्ड खरीदर दे हो भी कई तरीके है एसजीबी होना ना लग किमें है देखो इसटेबल देगे अच्छासी में में डिफरेंस दास देख ब्राडली गोल्ड खरीदर दे पांच ओप्षन है फिजिकल गोल्ड, डिजिटल गोल्ड, गोल्ड एटीफ, गोल्ड म्यूचल फंड, ते साबरन गोल्ड बॉंड इनना सारां सब्तों बटा फर्क इनना ते ओनला खर्च चाहिए जिकर में गलकरां फीजिकल गोल्ड दीता होत्ते ते इनना सब्तों बटे खर्चे होंगे पहला खर्चा ज्वैलरी बुनाओन दा जिथे कि तो आनू कटो कट पाई तो 10 परसंट देना पेंदा है फिर वो फिजिकल गोल्ड खर्चा भी रिटेल कंजूमर दे होंदा है जो कि बहुत ज्यादा हाई है बट डिजिटल गोल्ड दे वेच कई बार बाइंग ते सेलिंग प्राइस नालों दो तेन परसंट दा डिफ्रेंस आ जानदा है तो अनू गोल्ड खरीदन वेले भी 10 परसंट ते भीचन वेले भी 10 परसंट दा काटा पेंदा है फिजिकल गोल्ड दी तरा डिजिटल गोल्ड ते भी तो अनू 10 परसंट जी एस्ट देना पेंदा है जो कि अद्दे परसेंड तो हो एक परसेंड तक ही होंता है ते annual demand charge जो कि सिर्फ दो सो तिंसर परे होंते हैं हो ही देने पहनती है So overall gold ETF ते खर्चा 2% तो बाद नहीं होंता जो कि physical gold ते digital gold दोना नालोई बहुत जादा बैटर है Gold mutual fund दे विच था एक खर्चा होर भी काड़ जादा है यह थे तुसी सिर्फ expense ratio देना होंता है gold ETF दीजरा SGV दे केस दे विच इन्वेस्ट करन दा खर्चा बिल्कुल 0 हो जादा है प्लास से रहे कुछ होर benefits भी ने जिमेक SGB दे इन्वेस्ट करन दे ता अनू 5% साल दा व्याज मिलदा है पर बाकी options दे ता अनू कोई व्याज नहीं मिलदा SGV क्रीद देन मिले ता अनू 55 पे पर ग्राम ते अलाग तो discount मिलदा है पर example जेकर gold दा प्राइस 5,900 पे पर ग्राम चल रहे है तो उसी 1SGB क्रीद दे हो ता अनू 55 पे डिसकाउंट करके ता अनू 1SGB 5,800 पे पर ग्राम पेगा gold investment दे गेंस ते तो अनू capital gains tax परना पेंदा है पर जेकर तो उसी SGV दे विच इन्वेस्ट कर दे हो ते अपने investment 5 साल या उस तो बद होड़ करके रख दे हो ता अनू capital gains tax नहीं परना पेंदा उन्हें सारा कुछ देख के ता एद्दान लाग रहे है कि SGV बहुत ही वधिया है फिर देखत गी है ता चलो उन गाल कर दे हैं SGV दे वेचे इन्वेस्ट करन दी कुछ practical problems दी देखो जेकर तुसी आपने SGV bonds पांत साल तो पहला बेचन जा रहे हो तो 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 डिपल एक ऑप्शन बचेगा कि इन्हों secondary markets बेच दो यानि कि stock exchange तो secondary market दे वेचे buying ते selling liquidity काफी बदिया होनी चाहिए यानि कि exchange दे काफी सारे buyers दे sellers होने चाहिए दे है जो की काफी बदिया numbers दे वेचे trade कर रहे हो बट SGB दे case दे वेच liquidity बहुत ही काट हों दी है यानि कि तो अनू तो अटे bonds exchange दे वेचन वेले दिखकत आ सक दिया तो यह कोई बदिया बायर मिल भी गया ताम ही तानू काफी सारा discount दे के bonds बेचने पैणगे क्योंकि इस चीदी demand ही बहुत कट है RBI यह ना bonds नू अल्मोस्ट हर मिने इशू करता है तो 2015-16 दे इशू कर रहे है तो यह कर आज जपा जनवरी 12 आप चेहीच देखिए ता RBI यह टोटल 80-90 अलगलाग इशूस कर चुक्या तो यह लग-लग इशूस दे वेचे कि नॉर्मल इंवेस्टर नू अनलाइज करना ही मुश्किल हो जानदा कि केड़ा इशू खरीदना थे खरीड़ा बेचना है एसे करके जातर इंवेस्टर स्केंटरी मार्केट देवेचे SGB नू खरीदन थे बेचन तो थोड़ा परी रेंदे है तो जिनने खरीदना भी हुंता है वो सोच दा है कि अगले भी ने RBI ने नमाईशू काटता देने है वो दी खरीद लूँगा आज स्केंटरी मार्केट देचे करांच कातो पेना है उनना इद्दा दे हलात देवेचे जीने बेचना हंदा हुँ चरे फास जान दे है यह एक्सचेंज दे 15% डिसकाउंट मिल रहे था असी खरीद लेने है जी बिल्कुल तुसी ट्राइब कर सकते हुँ बट इनना दे इश्यूज नूँ एनलाइज करन दा प्रसेस बहुत ही कॉंप्लिकेटड है असी अल्रड़ी ट्राइब कर जुके हैं तो सची दसां था टाइम वेस्ट ही है बट फिर भी जेकर तुसी करना चाहो तो कर सकते हुँ उन्हें अड़ दाएंड स्वाल आ जान दा है कि SGB देविच नवेस्ट करना चाहिदा है या नहीं करना चाहिदा है बट जेकर तुसी शौर्ट आम यानि के दो-चार साल लगी ही इन्वेस्ट करना प्लान कर रहे हो तासे तानों strongly recommend करांगे कि तुसी या ता gold ETF या फिर gold mutual fund देना जा सकते हो उत्ते तानों काफी सारे बदी options मिल जानते हैं बाकी इस चीज़े रगार्डिंगे करता अड़ा कोई भी स्वाला आज आनों comment section देविच पोच सकते हूँ मिल दें आगली वीडियो देविच तेल देन बीकी फाहिती